बच्चों, विभिन्न प्रकार की लेंसेस होती हैं। वे एक दूसरे से आकार में भिन्न होती हैं। जिन पदार्थों से वे उनका निर्माण किया जाता है, उसके आधार पर भी यह भिन्नता होती है। पारंपरिक पद्धति से लेंसेस कांच से ही बनाई जाती थी, पर आजकल प्लास्टिक लेंसेस का इस्तेमाल होता है। यह लेंस कांच की बनी हुई है। यह लेंस प्लास्टिक की बनी हुई है। मुख्य रूप से दो प्रकार के लेंसेस होती हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। चलिए सबसे पहले उत्तल लेंस की बात करते हैं। उत्तल लेंस किनारों की अपेक्षा मध्य में मोटी होती है। यह क्षैतिज अक्ष पर सभी जगहों पर सममित होती है और इसे ही मुख्य अक्ष कहा जाता है। इस लेंस का व्यास 5 सेंटीमीटर है। इस लेंस का व्यास इस लेंस से अधिक है। प्रकाश की तीव्रता लेंस के क्षेत्र के साथ सानुपात में होती है। छोटे व्यास की अपेक्षा जिस लेंस का व्यास बड़ा होता है, वह लेंस अधिक स्पष्ट प्रतिबिंब निर्माण करती है। जब लेंस पर प्रकाश की किरण समांतर पड़ती है, तब लेंस का नाभ्यांतर हमें यह बताता है कि प्रतिबिंब लेंस से कितनी दूरी पर निर्माण हुआ है। हम इसी बात को दो लेजर लाइट की सहायता से देख सकते हैं। अगर हम प्रकाश को सीधे प्रसारित करेंगे तो हम प्रकाश के पथ को देख नहीं पाएँगे। धुएँ के कारण हम किरण के पथ को आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि प्रकाश धुएँ के छोटे कणों के द्वारा परिवर्तित होता है। ये अपातित किरण है और जब यह किरण लेंस के आर पार जाएगी तब यह अपवर्तित किरण बन जाती है। लेजर से निकली ये दोनों किरणें जिस बिंदु पर मिलती हैं इसे नाभि बिंदु कहा जाता है। यह अंतर 20 सेंटीमीटर है। लेंस के नाभि बिंदु से प्रकाशीय केंद्र के बीच के अंतर को नाभ्यांतर कहा जाता है। आरेखों में नाभि बिंदु को F इस अक्षर से दर्शाया जाता है। नाभि बिंदु का पता लगाने के लिए दोनों किरणों को मुख्य अक्ष से समांतर होना पड़ता है। अगर अपातित किरणें समांतर नहीं हैं तो वे दूसरी ओर एक भिन्न बिंदु पर मिलती हैं। उत्तल लेंस के दो नाभि बिंदु होते हैं जो लेंस के दोनों ओर स्थित होते हैं। चलिए लेंस की दूसरी ओर जो नाभि बिंदु है उसका पता लगाते हैं। चूँकि यह लेंस सममित है इसलिए इसके दोनों ओर के वक्रता की त्रिज्या समान ही रहेगी। इसी कारण दूसरी ओर का नाभि बिंदु भी 20 सेंटीमीटर पर ही होगा। इस लेंस का व्यास उस लेंस के समान ही है, पर इसके नाभि बिंदु भिन्न हैं।
चलिए, लेजर की मदद से इसके नाभि बिंदु का पता लगाते हैं। वह 25 सेंटीमीटर है। प्रकाश की किरणें आपस में लेन देन के नियम का अनुसरण करती हैं। लेंस पर जो नाभि बिंदु है, उससे कोण बनाते हुए कुछ आपातित किरणों को हम छोड़ेंगे। ये किरणें मुख्य अक्ष से समांतर जाती हुई दिखेंगी। आपातित किरण जो लेंस के प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरती है, उनमें विचलन नहीं होता है। चलिए, अब हम लेंस को उसके प्रकाशीय केंद्र के इर्द गिर्द लंब रूप से घुमाते हैं। अब हम किसी अन्य स्थान से किरणों को छोड़ेंगे जो प्रधान अक्ष से समांतर रहेंगी। इस स्थिति में चूँकि हमने लेंस को घुमाया है, इसलिए किरण में विचलन होगा। यह बात खासकर पतली लेंसेस के बारे में अधिक सत्य होती है। वास्तव में प्रकाश की किरणें भले ही प्रकाशीय केंद्र से गुजरे, उनमें विचलन होता है, पर यह विचलन बहुत ही नगण्य होता है। इसलिए हमें यह लगता है कि जब प्रकाश प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरता है, तब उसमें विचलन नहीं होता है। इस लेंस का व्यास 5 सेंटीमीटर है। जिस लेंसेस की मोटाई अधिक होगी, उनका नाभ्यांतर कम होता है। अगर हम दो उत्तल लेंस को एक दूसरे के साथ रखें तो इन दोनों लेंसों का नाभ्यांतर अलग होगा। परिणामी नाभ्यांतर की दिए हुए सूत्र के आधार में गणना की जा सकती है। पहले लेंस का नाभ्यांतर 20 सेंटीमीटर है और दूसरे लेंस का नाभ्यांतर 25 सेंटीमीटर है। अतः इनका परिणामी नाभ्यांतर लगभग 11 सेंटीमीटर होगा। सारांश, इन गतिविधियों द्वारा हम लेंसेस की विशेषताओं के बारे में जान पाए। हमने यह भी जाना कि इनके द्वारा किस प्रकार के प्रतिबिंब निर्माण होते हैं। आप भी थोड़ा परिवर्तन कर इस प्रकार की कृतियाँ कर सकते हैं।